हे गाइस, नमस्ते, मैं anu kumari, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel the nursing Bihar में। आज का हमारा टॉपिक है corona virus, coronavirus ke lakshan और उसके बचाव। कोरोना वायरस का संबंध ऐसे वायरस से है जिसके संक्रमण से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या हो सकती है। इस वायरस को पहले कभी नहीं देखा गया। इस वायरस का संक्रमण दिसंबर में चीन के वुहान से शुरू हुआ था। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक बुखार, खांसी, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। अब तक इस वायरस को फैलने से रोकने वाला कोई टीका नहीं बना है, इसलिए सबसे अच्छा ये है कि आपको इससे बचाव करना चाहिए। इसके लक्षण की जानकारी आपके पास होनी चाहिए जिससे आप इससे बच सकते हैं। इसके संक्रमण के फलस्वरूप बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना और गले में खराश जैसी समस्या उत्पन्न होती है। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, इसलिए इसे लेकर बहुत सावधानी बरती जा रही है। यह वायरस दिसंबर में सबसे पहले चीन में पकड़ में आया था। इसे दूसरे देश में भी बहुत तेज़ी से फैल रहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस को बचने के लिए निर्देश जारी किए हैं। इसके मुताबिक भीड़ भाड़ वाले इलाके से आने के बाद तुरंत पैर और हाथ धोना चाहिए। खांसते और छींकते समय नाक और मुंह रुमाल या टिश्यू पेपर से ढक कर रखें। जिन व्यक्तियों को कोल्ड और फ्लू के लक्षण हो उसे दूरी बनाकर रखें। अंडे और मांस के सेवन से बचें। जंगली जानवरों के संपर्क में आने से बचें। अगर आप सी फूड का सेवन करते हैं तो तुरंत इससे बचना चाहिए। कोरोना वायरस का संक्रमण पीड़ित व्यक्ति से हाथ मिलाने से भी हो सकता है। बुखार और खांसी होने पर घरेलू और सामान्य उपचार करने की बजाय तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। इसी के साथ आज का हमारा यह वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं दूसरे वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। स्वस्थ भारत, समृद्ध भारत, एक कदम स्वास्थ्य की ओर।